जय हिंद दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल SG STUDY पे। दोस्तों finally Indian navy MR SSR का जो मेरिट लिस्ट है आउट हो गया है और इस वीडियो में आपको बताएंगे कि आप लोग अपना मेरिट लिस्ट कैसे चेक कर सकते हैं कि आप लोग का सिलेक्शन हुआ या नहीं हुआ, कट ऑफ कितना गया है सभी स्टेट के, उस पर भी बात करेंगे। और साथ ही साथ ये आप लोग का Joining Letter होने वाला है, यानी कि एक तरह से अपॉइंटमेंट लेटर होगा और इसी से आप लोग क्या कर पाओगे, अपना जो है इंडियन नेवी के अंदर मतलब कि ज्वाइन कर पाओगे, मतलब कि आपका ज्वाइनिंग भी होगा और मेडिकल भी होगा इस चीज़ से, ठीक है। तो सब कुछ बताने वाला हूं, एक एक चीज़ क्लियर करके वीडियो को पूरा देखिएगा और इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेयर कर दीजिए। सबसे पहले आपको बताते हैं कि आपको अपना जो रिजल्ट है वो कैसे चेक करना है। सबसे पहले आप लोग को इंडियन नेवी के ऑफिशियल वेबसाइट पे जाना है और वहाँ पर लॉगिन का सेक्शन दिखेगा, आप लोग को सबसे पहले वहाँ पर लॉगिन कर लेना है। लॉगिन करने के बाद वहाँ पर अपना जो भी पासवर्ड होगा, ठीक है, आप लोग अपना पहले स्टेट पूछ-, पूछेगा कौन से स्टेट से, स्टेट सेलेक्ट कर लेना। उसके बाद ईमेल आईडी अपना डालना जो फॉर्म फिलअप करते समय डाले हो। उसके बाद दूसरा चीज़ वहाँ पर आप लोग को क्या करना है, अपना पासवर्ड डालना है। पासवर्ड जैसे ही डालोगे आप लोग का डैशबोर्ड खुल जाएगा। डैशबोर्ड खुलने के बाद वहाँ पर आप लोग को एप्लीकेशन वाला सेक्शन में जाके और आप लोग को वहाँ पर क्या करना है, व्यू एप्लीकेशन पे क्लिक करोगे। व्यू एप्लीकेशन पे जैसे ही क्लिक करोगे उसके बाद कुछ इस तरह से आप लोग को इंटरफेस देखने को मिल जाएगा। तो इस तरह से आपको दिखेगा, जिसमें कि आप लोगों को सारा चीज़ होगा ग्रीन, आप लोगों को शो होगा रिसिप्ट ऑफ ऑनलाइन एप्लीकेशन यहाँ पर ग्रीन, फिर शॉर्ट लिस्टिंग ग्रीन यहाँ पर, फिर ये आप लोगों को दिख रहा है, फिर ग्रीन ग्रीन अपॉइंटमेंट लेटर सारा यहाँ पर आप देखो ग्रीन हो गया। सिंपली ऐसा ग्रीन आपको दिखे, मेरिट लिस्ट वाला अपॉइंटमेंट लेटर ग्रीन दिखे, आपका सिलेक्शन फाइनली हो गया मेरे भाई। और यहाँ पर आप लोग देख सकते हो यहाँ पर स्टेटस में, ठीक है, मेरिट लिस्ट सिलेक्टेड यहाँ पर लिख दिया आपको। दूसरा चीज़ आप लोग को यहाँ पर लिख देगा क्या, फिजिकल स्टेटस पास लिख देगा। जो फिजिकल फेल होंगे मेरे भाई वो फेल माने जाएंगे, जो पास होंगे उन्हीं का सिलेक्शन होगा, ठीक है। दूसरा चीज़ यहाँ पर देखो रिटन एग्जामिनेशन भी यहाँ पर क्या लिखता है, पास। अगर जो फेल होंगे ऐसे करके फेल यहाँ पर लिखा होगा। तो जिनका सब कुछ पास पास लिख रहा है, मेरिट लिस्ट सिलेक्टेड लिख रहा है, उनका हंड्रेड परसेंट सिलेक्शन हो गया। ये एसएसआर मेल के लिए। और कट ऑफ जो गया है ना मेरे भाई, देख के सच में चौंक जाओगे यार, क्या ये कट ऑफ गए हैं। ओवरऑल पासिंग मार्क रखा गया है, जैसे कि मैंने आपको बताया था कि कट ऑफ जो है ना इससे ज़्यादा नहीं जाएगी। मैंने तो तैंतीस बोला था वीडियो में, पिछले वीडियो में, लेकिन देख लो ओवरऑल पासिंग मार्क जो रखा गया पच्चीस रखा गया है। मैंने अभी दो तीन स्टेट का देखा, ये उत्तर प्रदेश का है, आप देख सकते हो डोमिसाइल एक बाई दो हज़ार बाईस बैच एस एस आर के लिए पच्चीस नंबर, यानी कि दोस्तों सौ में आपको पच्चीस नंबर लाने थे। सौ में जिसने भी पच्चीस नंबर लाया है उसका सिलेक्शन हो गया। तो इस भाई का सिलेक्शन हो गया है, ठीक है। तो जिसका भी सिलेक्शन हो गया मेरे भाई, सभी को कॉन्ग्रेचुलेसन। जिनका सिलेक्शन नहीं हुआ है फिर से ट्राई करो मेरे भाई, जरूर सिलेक्शन हो जाएगा। इतना कम नंबर पे सिलेक्शन नहीं हो रहा है, इसका मतलब आप बिल्कुल भी पढ़ाई नहीं किए हो, ठीक है, ये बात तो एकदम कंफर्म है, ठीक है। तो यहाँ पर इसमें चांसेस क्या होते हैं कि जिनका एडमिट कार्ड आ जाता है मेरे भाई, हंड्रेड परसेंट गारंटी रहता है कि उसका जो है एग्जाम निकल जाएगा, अगर बच्चा पढ़ रहा है तो। अगर बिल्कुल जीरो है तो फिर तो फेल ही होगा, ठीक है।
तो यहाँ पर हम बात करते हैं एसएसआर के लिए, तो एसएसआर के लिए उत्तर प्रदेश के लिए 25 गया है। बात करते हैं यहाँ पर महाराष्ट्र के लिए 25 गया है। कहने का मतलब ये है कि ऑल ओवर इंडिया की बात करते हैं, अगर आप लोग देख लेना, ऐसे मुझे लग रहा है कि ओवरऑल पासिंग मार्क 25 रखा गया ना, 25 ही कट ऑफ गया, 25 नंबर जिसका भी है उसका शायद से सिलेक्शन हो गया होगा। लेकिन ऐसे सभी स्टेट के कट ऑफ अलग अलग जाते हैं, तो हो सकता है कि यहाँ का 25 है तो हरियाणा का 26 हो सकता है, 27 हो सकता है, कुछ भी हो सकता है। तो आप लोग अगर अदर स्टेट से देख रहे हो तो आप मुझे उन सभी स्टेट का कट ऑफ कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बता दीजिएगा, जिससे कि और भी बच्चे आएंगे तो उनको पता चल सके। अभी हमें दो स्टेट के पता चला है, मतलब कि यूपी का और एक महाराष्ट्र का, दो जगह का 25 है। मेल के और फीमेल के दोनों का कट ऑफ सेम है, ऐसा नहीं कि मेल के लिए अलग कट ऑफ गया है, फीमेल के लिए अलग कट ऑफ गया है। अगर आप एक ही स्टेट से हो और मेल हो फीमेल हो, दोनों का कट ऑफ सेम गया, अलग अलग कट ऑफ नहीं गया है, ठीक है। तो ये चीज़ों के कट ऑफ। अब आपको इसका जो अपॉइंटमेंट लेटर है कैसे डाउनलोड करना है, सिंपली यहाँ पर आप लोग देख रहे हो, यहाँ पर नीचे आओगे ना, नीचे आने के बाद आप लोग को एक ऑप्शन मिलेगा यहाँ पर डाउनलोड करने का, ठीक है। ये देखो ज्वाइनिंग इंस्ट्रक्शन आप लोग को दिख, दिख रहा है ना, ज्वाइनिंग इंस्ट्रक्शन पीडीएफ। सिंपली इस डाउनलोड वाले पे क्लिक करना है और आप लोग का डाउनलोड हो जाएगा। डाउनलोड होने के बाद कुछ इस तरह से आप लोग को दिखेगा आप लोग का पीडीएफ डाउनलोड होगा दोस्तों। तो कैसा दिखेगा, इस तरह से आप लोग का पीडीएफ दिखेगा, जिसमें कि आप लोग का ये क्या हो गया, एक तरह से Joining Letter हो गया मेरे भाई। क्या हो गया, Joining Letter. तो सिंपली आप लोग जैसे ही अपना रिजल्ट चेक करोगे सब कुछ ओके रहेगा, पास पास दिखा, सिंपली डाउनलोड पे क्लिक करो, ये आप लोग का Joining Letter यहाँ पर रेडी है मेरे भाई, ठीक है। यहाँ पर आप लोग देख सकते हो सबसे पहले यहाँ पर विकास राय का, इनको कॉन्ग्रेचुलेसन मेरे तरफ से। ग्यारह नवंबर दो हज़ार बाईस आज का डेट शो हो रहा होगा। उसका नीचे आओगे तो S S R one by दो हज़ार बाईस बैच के लिए ये, और सिंपली आप लोग यहाँ पर देख रहे हो कि Agniveer S S R one by दो हज़ार बाईस बैच, और यहां पर देखो कि you are report to recruitment office I N S Chilka on चौबीस, ये ग्यारह मतलब बाईस साढ़े छः बजे, ठीक है। यानी कि इन भाई का जो ज्वाइनिंग है चौबीस नवंबर को मेरे भाई कहाँ पे है, आईएनएस चिल्का में है। तो यहाँ पर आप लोगों को चौबीस नवंबर को इनको साढ़े छः बजे रिपोर्ट करना पड़ेगा, कहाँ, आईएनएस चिल्का में, जहाँ पे आप लोग जैसे ज्वाइन करोगे आपका मेडिकल चलेगा। मेडिकल कैसे होता है इंडियन नेवी के अंदर, इस पर मैंने एक स्पेशल वीडियो बना रखा है, जाके आप लोग देख सकते हो कि इंडियन नेवी में मेडिकल कैसे होता है। बाय SG STUDY लिखना, वीडियो मिल जाएगी और देख लेना, और सारे प्रोसेस उसमें जिस जो भी बताया वो करके जाना। मेडिकल में बहुत ज़्यादा बेनिफिट मिलेंगे, क्योंकि मैं आपको बता रहा हूँ पिछले बार बहुत सारे कैंडिडेट मेडिकल में आउट हुए हैं और होते हैं। इंडियन navy एमआर हो या एसएसआर हो, दोनों मेडिकल में बहुत बच्चे आउट होते हैं, ठीक है। तो ये तो आप लोग को पता चल चुका है, तो मेडिकल वाले वीडियो जरूर देखना, ठीक है, जाके, या हो सकता है तो मैं लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, ठीक है। तो अभी के लिए मैं आप लोग को बता दूं कि इंडियन navy एमआर और एसएसआर दोनों का जो है मतलब कि रिजल्ट आ गया। अभी मेरे पास एमआर का तो नहीं आया है कि कट ऑफ कितना गया है या उसका किसी ने बंदे रिजल्ट नहीं भेजा है, ठीक है। अभी एसएसआर का मेरे पास है, लेकिन एमआर का भी आ गया है, क्योंकि एमआर में दो सौ बंदे हैं तो बहुत सारे चैनल से जुड़े हुए तो हमारे तक पहुंचे नहीं है। अगर आप देख रहे हो, अगर आपका रिजल्ट आ गया है तो आप मुझे इंस्टा पे मैसेज कर सकते हो, टेलीग्राम को ज्वाइन कर सकते हो, ठीक है, और मुझे भेज सकते हो, मैं ज़रूर उस पर भी एक वीडियो बना दूंगा। सारे स्टेट के कट ऑफ भी बता दूंगा, सारे बंदे ज़रूर कमेंट करना जिस भी स्टेट से देख रहे हो, और आप अगर आपका रिजल्ट आया है तो। साथ ही साथ आप लोग से सभी से रिक्वेस्ट है कि आप लोग हमारे Second Channel को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लेना, बहुत अच्छी अच्छी वीडियो वहाँ पे भी आप लोग लेकर आते रहता हूँ, तो जाकर Second Channel को भी फटाफट से सब्सक्राइब कर लीजिए। और इस वीडियो को जितना हो सके अपने दोस्तों के साथ शेयर कर दीजिए कि इंडियन Navy MR और SSR का रिजल्ट जो है आउट हो गया है। बाकी और भी वीडियो इसमें आप लोग को बताएंगे कि इसमें जो भी इंस्ट्रक्शन है, क्या क्या चीज़ वहाँ पर लेके जाना है, इस सब पे वीडियो बना रखा हूँ मैं पहले भी, जाके आप चेकआउट कर सकते हो। लेकिन बोलोगे तो क्या क्या चीज़ लेके जाना होगा, कौन कौन सा डॉक्यूमेंट है, क्या क्या चीज़ वहाँ पर लेके जाना है, क्या बैग पैक करना है, क्या होगा, कौन सा आ, मतलब पुलिस वेरिफिकेशन कैसे करवाना है, क्या क्या बनवाना है, सब कुछ मैं बता दूंगा अगर बोलोगे तो, ठीक है। तो फटाफट से वीडियो को शेयर कर दो और Second Channel को सब्सक्राइब कर लो, मैं जरूर बता दूंगा सारी चीज़ आप लोगों को, ठीक है। बाकी सभी का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। मिलते हैं दोस्तों एक और न्यू वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।